कनोज में घर के बाहर सो रहे अधेड की अगजात हमलावरों ने निर्मम हत्या कर दी है सो रहे अधेड की रात दो बुजे धारदार हत्यार से गर्दन काट कर हमलावर फरार हो गए थे पुलिस ने सब को कबजे में लेकर जांस सुरू कर दी है देर रात हुई निर्मम हत्या से गाउं में दहसत का माहौल है कन्योज के सदर कुतवाली छेतर के जलाल पुरुठ हकुरन गाउं में निर्मम हत्या का यह पूरा मामला है यहां की 48 वर्सी कैलास घर के बाहर सु रहे थे किसी ग्रामीर ने पुलिस को इसकी सूचना दे दी पुलिस भी बिना देरी की मौके पर पहुँच गई कैलास की नबज चलती देख आनन फानन में उसे जिला स्पताल पहुचाया गया जहां डॉक्टर ने उसे इम्रित खोसित कर दिया पुलिस ने देर रात हुई इस निर्मम हत्या की परताल सुरू कर दी है कि रंजिस थे रंजिस तो कुछ नहीं थी खिफलाल अब पताने कौन कैसा क्या होगा कोई गाउं का होगा क्या करते क्या थे पापाate पापाः मारे मजदूरी करते ते हो चूरी बेशर दंदा करते ते अपना गाउं गाउं कितने बज़े रात में घटना ही है दो बज़े करीब हुई है फिर आप लोगों कई से जानकारी लगी पापा ने आवाज लगा ही थी लला कोई मार गया तब हम लोग नीचे उतर रहें जब वो बाज के गया इस था फिर आप कहा लेकर गई पापा जिलास्तृा लेकर गई जलास्ताल ले रिए जलास्ताल क्या पुलिस वाले जब रसती ले आए कहा ले आए जलास्ताल से उन्होंने चील घर में ले आए क्या कहा कहा कि है। लाए यहां पर चील घर ले आए फिर कुछ बताई नहीं रहा वो जल्दीर से उठाके ले आए अभी तक कुछ नहीं हुआ सर्व जलाल फुर्ट ठकुरान है भाया क्या नाम है आपका दीरंद यहां के कौन लगते इनका नाम था भाई थे बड़े वाई क्या हुआ इनको सो रहे थे पताने कोन आके और इनको काटके चला गया कहे से काटा फुलारी से फिर आप लोग न कहीं से जानी यह चिलाने थे जब ज आप दूसरे मकान में रहते हैं जोत्त तक वात कर नहीं में पर नहीं के लिए भी तो पिर कहां लेके गए तो रात में कहींहें लेकर पुलिस वालों ने अपना-बचाव किया यहां उठा के ड़ दिया को कुछ भी नहीं इनसाफ मिला हैं स्कुलिस नहीं टो को पिलिस तो आपर पुरानी गंजिस थे कुछ तो होगी बात्ची जब कुछ तो बताई के गए होगे जब सांस चल लही थी जब उन्होंने बुलाया है बैटी को और उनके अपनी बाइप को तो उनको कुछ तो बता के गए होंगे कि काम आम ना जलाल पुर्थ हकुरन